देर रात पानिपत के मौडल टाउन के घर से 11 साल के एक बच्चे के गायब होने का मामला सामनी आया अचानक बच्चा अघर से रात करीब 10.30 बजे के बाद लापता हो गया बच्चे का नाम विपल है, विपल की मास संतोश का कहना है कि वह रात को घर का दर्वाज़ा बंद करके सोई थी और उसीने सुभा घर का दर्वाज़ा खोला, ऐसे में विपल कहां गया और कैसे गया ये कोई नहीं जानता वहीं विपल की भेन प्रियंका ने बताए कि रात करीब 10-15 पई विपल उसे कट्रा में हो रही सनोफोल के बारे में बता रहा था और वहां जाने की बात कह रहा था इसके बाद वे बातरूम चला गया और वे सो गई इसके बाद वहां से विपल का एप हो गया पुलिस ने गुमशूदगी की रिपोर्ट दर्सकर मामले के जाच शुरू कर दी है